नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder easyway global. दोस्तों, बिहार अनुदेशक भर्ती का ऑनलाइन फॉर्म कब भरा जाएगा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल हो गया। सवाल इसलिए हो गया है कि ये फॉर्म का नोटिफिकेशन निकाला गया, ऑनलाइन फॉर्म भरने का डेट भी जारी कर दिया गया और जिस दिन फॉर्म भरना था उस दिन एक नोटिस निकाल के बता दिया गया कि सॉफ्टवेयर के तकनीकी प्रॉब्लम के कारण फॉर्म अभी नहीं भरा जाएगा और अगली सूचना तक आपको इंतजार करना होगा, तब जाकर फॉर्म भरा जाएगा। ऐसा करके इसके क्लोज कर दिया गया। और जो कैंडिडेट हैं, जो फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, अब वो संशय में है कि क्या होने वाला है। इस पे हम चर्चा करेंगे, बताएंगे कि इसके पीछे कारण क्या है, क्या संभावित कारण है और ये कब भरा जाएगा, हमें क्या करना चाहिए। ये तमाम चीजों के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये जो मैसेज मैं बताने वाला हूं सभी cits holder तक जाना चाहिए और आपको जागरूक होना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले एक सूचना है कि easyway कोचिंग में 2 जुलाई से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। Fitter, turner, machinist, electrician, wireman trade से अगर आप iti किए हैं और किसी सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफलाइन कोचिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। 2024 चुनाव से पहले जितने भी भर्ती आने वाली है सबका तैयारी हम इसमें कराएंगे। फंडामेंटल बैच है और बिल्कुल एडवांस तक पढ़ाया जाएगा। आपको हर एक चीज, चाहे क्वेश्चन बैंक की बात हो, प्रैक्टिस सेट की बात हो, स्टडी मटेरियल की बात हो, हर चीज हम प्रोवाइड करेंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। हॉस्टल में रहना चाहते हैं तो लिमिटेड सीट होता है, आप पहले एडमिशन ले लीजिए तब आपको जगह मिलेगा। अगर जो बच्चे नहीं आ पा रहे हैं वो ऑनलाइन कोर्स हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। easyway के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर पे और हमारे हेल्पलाइन नंबर पे बात करके आप जानकारी ले सकते हैं या डायरेक्ट वहां से कोर्स को परचेज कर सकते हैं। तो चलिए, ये एक सूचना था, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, बिहार तकनीकी सेवा आयोग, ये आयोग है जिसको जिम्मेदारी दिया गया है कि बिहार के iti अनुदेशक भर्ती आपको लेना है। तो इसके तरफ से विज्ञापन भी जारी कर दिया गया, विज्ञापन संख्या 7/2023, ठीक है, और 36/2023 ये लिखा हुआ विज्ञापन संख्या। अब इसका जो नोटिफिकेशन दिया गया था पिछले महीने दिया गया था और बताया गया था कि 22/6 मतलब जून से फॉर्म भरा जाएगा, 23 जून से फॉर्म भरा जाएगा, लेकिन ये फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ। मतलब 23/5 से लेकर 22/6 तक मई में ही फॉर्म भरने का डेट था, ठीक है, लेकिन फॉर्म भरा नहीं गया और एक महीना से ज्यादा हो गया इस सूचना का आए हुए। सूचना में क्या था समझ लीजिए, पहले सूचना को समझिए तब चीजें समझ में आएगा आपको। बोला है कि ऑनलाइन जो फॉर्म भरने का डेट था 23 मई से लेकर 22 जून तक, लेकिन एक नोटिस जारी कर दिया गया है। बोला गया कि सॉफ्टवेयर में तकनीकी त्रुटि के कारण दिनांक 23 से ऑनलाइन फॉर्म नहीं भरा जाएगा। और सबसे गौर करने वाली बात यह है कि बोला कि सॉफ्टवेयर में तकनीकी सुधार होने के पश्चात, बोला कि सॉफ्टवेयर में तकनीकी सुधार होने के पश्चात यथाशीघ्र आवेदन प्राप्त करने की तिथि के संबंध में विस्तृत सूचना अलग से प्रकाशित की जाएगी। अब विस्तृत सूचना अलग से क्या प्रकाशित की जाएगी? विस्तृत सूचना होता क्या है? एक नोटिस निकालने के लिए ये जो लिखा है ना, ये डाउटफुल लिख दिया कि विस्तृत सूचना, मतलब फिर से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। और भाई हम किस युग में जी रहे हैं कि तकनीकी प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर में आया और एक महीने से ज्यादा हो गया और अभी भी आपका सॉफ्टवेयर नहीं बन रहा है। ये तो कहीं से चीजें पच नहीं रहा है। और यही सूचना देखकर लग रहा है कि दाल में कुछ काला है, क्योंकि आज के टेक्नोलॉजी के जमाने में कौन सा सॉफ्टवेयर है आपका कि भाई एक महीने हो गए, एक महीने ज्यादा हो गया, आपका सॉफ्टवेयर अभी भी प्रॉब्लम में है। कौन से इंजीनियर उस पर काम कर रहे हैं? और ये तो बहुत बड़ा तो सॉफ्टवेयर की बात है नहीं, फॉर्म अप्लाई करवाना है, कहे तो हम आप उनके सॉफ्टवेयर को ठीक करवा देंगे, मेरे पास इंजीनियर है, मैं हमारा भी वेबसाइट चलता है। लेकिन ये डाउटफुल चीजें दिया गया। याद कीजिए 2016 में भी इस तरह से फॉर्म भरवाए गए थे, याद कीजिए ऑफलाइन फॉर्म था, उस समय कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से फॉर्म भरवाया गया था, उसे भी रद्द कर दिया गया, अंदर ही अंदर पता नहीं चला, लोग फॉर्म भर के खुश हो रहे थे लेकिन उसको भी निरस्त कर दिया गया, पता भी नहीं चला। और दूसरा, इनके तरफ से भी सारी चीजें दी गई, ये तो फॉर्म भी नहीं भरवाया और बोले कि हम सॉफ्टवेयर में त्रुटि है, और त्रुटि देखिए एक महीने तक है। तो भाई साहब एक बात याद रखिए कि बिहार iti में अभी कॉन्ट्रैक्ट पे भी कुछ लोग काम कर रहे हैं, कुछ गेस्ट फैकल्टी भी काम कर रहे हैं। तो हम दो तीन एंगल से यथासंभव चीजों को बताने का प्रयास करेंगे। ये लोग हो सकता है गेस्ट फैकल्टी जो 900 के आसपास संख्या में, उनके दबाव में कुछ चीजें सुधारने के चक्कर में पड़े होंगे या कुछ नहीं करना चाह रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट वाले भी हैं, उनका भी अपना अलग डिमांड है कि भाई हमको परमानेंट कर दो, ये तमाम चीजें हैं। और बाकी जितने CITS holder हैं जो अभी इस फॉर्म का इंतजार कर रहे हैं, इनके तरफ से किसी तरह का कोई दबाव नहीं दिया जाता, किसी तरह से कुछ भी प्रश्न पर नहीं पूछा जाता है। और यही कारण है कि आज एक महीने से ज्यादा हो गया फॉर्म सॉफ्टवेयर में सुधार नहीं किया गया। सॉफ्टवेयर खराब नहीं है, बस एक इस बहाली को नहीं लेना। इस देश के, इस राज्य के जो जिम्मेवार लोग हैं, जो इन बड़े पदों पर बैठे हुए हैं, चाहे मंत्री जी हो, चाहे उनके ऊपर जो भी अधिकारी हो, या हमारे मुख्यमंत्री साहब हो, एक नजर ITI कॉलेजों को जाकर देखना चाहिए कि उनकी क्या स्थिति है। एक ITI college में 3-3 ITI college को मर्ज करके चलाया जा रहा है। Instructor का भारी अभाव है, टेक्नोलॉजी का भारी अभाव है। पिछले विगत 10 वर्षों से ऐसा काम किया जा रहा है। पूरा स्किल सिस्टम चौपट हो चुका है बिहार का। बिहार के ITI किए हुए छात्रों को मजदूर के तौर पर रखा जाता है। क्यों? क्योंकि उनको ना पढ़ाया जाता है, ना उनको टेक्नोलॉजी का कोई ज्ञान दिया जाता है, ना स्किल का डेवलपमेंट होता है, बस सर्टिफिकेट दे दिया जाता है। इसके लिए कहीं से कोई आवाज उठाने वाला नहीं है। भर्ती आती है, पिछले 10 साल से 10 बार इस तरह का प्रयास किए गए भर्ती लेने के लिए, लेकिन एक बार भी सफलता नहीं मिला है। तो अब हम लोगों को cits करने वाले जितने भी लोग हैं, हम लोगों को एक कदम उठाना चाहिए, तब जाकर चीजें सुधरेगा। और इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं, अब पॉलिटिक्स करने लगते हैं, ठीक है, थोड़े पढ़े लिखे, थोड़ा सा पढ़ लिख लेते हैं, उनको लगता है कि नेता बनने का अवसर आ गया है, तो पेपर में नाम छपवाने का अवसर आ गया, तो लोग लगते हैं पॉलिटिक्स करने। देखिए, कोई भी समस्या का समाधान आप समस्या को और समस्या बनाकर नहीं कर सकते हैं। समस्या का समाधान तभी होगा जब उसका आप निवारण खोजेंगे। तो आइए कुछ पॉइंट्स है जिस पर हम चर्चा करते हैं। पहला पॉइंट, बिहार तकनीकी सेवा आयोग जाना चाहिए। हम लोगों को एक बार बिहार तकनीकी सेवा आयोग है इसके पास जाना चाहिए और पूछना चाहिए कि क्या सच में सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है या इसके पीछे कहानी कुछ और है। क्योंकि एक महीने सॉफ्टवेयर खराब है यह संभव ही नहीं है। लेकिन जब आप अकेले पूछने जाएंगे तो वहां पर गार्ड रहता है जो अंदर जाने नहीं देगा आपको। और हजारों की संख्या में जब हम लोग पहुंचेंगे तो एक बार तकनीकी सेवा आयोग को भी पता चलेगा कि भाई नहीं, अब स्थिति बिगड़ने वाली है, कुछ न कुछ एग्जैक्ट जानकारी देना होगा, या तो इसके बारे में सही जानकारी दे देगा कि भाई ऐसा है, आपके मंत्रालय की तरफ से ये आदेश आया है, इसकी वजह से इसको स्थगित किया गया है, हमारी इसमें कोई जिम्मेदारी नहीं है। क्योंकि तकनीकी सहयोग का काम क्या है? परीक्षा लेना, रिजल्ट जारी करना, रिक्रूटमेंट करना। लेकिन ये झूठ बोल के परीक्षा नहीं लेना चाहता है, या मंत्रालय इसी से आगे फ्रंट करके बुलवा रहा है कि भाई ऐसा बोल दो और बच्चे शांत रहेंगे, तब तक हमारा इधर काम हो जाएगा। तो हम लोगों को हजारों की संख्या में, देखिए जब फॉर्म ओपन होगा तो हमें लगता है कि लाखों लोग फॉर्म भरेंगे। बिहार में बैठे हुए चेन्नई गए थे सीटीआई करने, हैदराबाद गए थे, कोलकाता गए थे, हरियाणा के तमाम जगह जाकर सीटीआई किए थे, लेकिन उनको पटना बोल दो आने के लिए शर्म आती है।
उनको अंदर से संवेदना ही नहीं जगता है कि हमको जाना चाहिए, हमें अपने अधिकारों के लिए लड़ना चाहिए। पढ़े क्यों थे भाई कि अपने अधिकार को भी नहीं जानते हैं। दूसरा, नियोजन भवन पहुंचकर मंत्री महोदय से मिलना चाहिए, उनको भी बताना चाहिए कि भाई कौन सा सॉफ्टवेयर में सुधार किया जा रहा है कि पिछले लगभग एक महीने से ज्यादा हो चुका है और अभी तक सॉफ्टवेयर में सुधार चल रहा है। मंत्री महोदय को भी इस बात का एहसास होना चाहिए कि नहीं, अगर हम कोई चीज में रुकावट डाल रहे हैं तो इस पे भी लोग ध्यान दे रहे हैं, लोग हैं संख्या में, हजारों का संख्या में। जब नियोजन भवन पहुंचेंगे तो मीडिया भी हमको हमारा कवरेज करेगा और इन पर भी एक दबाव बनेगा, सच्चाई निकलकर सामने आएगी। क्योंकि अभी सच्चाई कुछ भी नहीं समझ में आ रहा कि एक्चुअल में बातें क्या हो रही है। शांतिपूर्वक तरीके से कहीं भी जाकर हम अपनी आवाज को उठा सकते हैं, पूछ सकते हैं। ये नहीं बोल रहे हैं कि हम लोग पढ़े लिखे लोगों को तोड़फोड़ करना है, दंगा करना है, हल्ला करना है, ऐसा कुछ नहीं है। आप विनम्र पूर्वक तरीके से हम लोग जाकर अपनी बातों को रख सकते हैं। तीसरा, भर्ती पर फोकस करना चाहिए। बहुत सारे अभी चर्चाएं चल रही है कि भाई अदर स्टेट वालों को क्यों मौका दिया जा रहा है, इनको क्या हो रहा है, उसको क्या हो रहा है। देखिए, आप अगर इस चक्कर में पड़ेंगे तो भर्ती रुकेगी। अब बोल रहे हैं कि बाहर वालों को मौका नहीं देना चाहिए जो बिहार से बाहर के हैं। भाई यहाँ पे बिहार सरकार पूरा प्रधानमंत्री बनने के लिए लगा हुआ है और बाहर वालों को मौका नहीं मिलेगा, ऐसा संभव ही नहीं है। दूसरा चीज कि पहले तो भर्ती आए और Exam में बैठिए, अगर जिसको मिलना होगा नौकरी उसको मिल जाएगा, जिसको नहीं मिलेगा उसको नहीं मिलेगा, चाहे बिहार वाले रहें चाहे बाहर वाले रहें। तो बात इस चीज का जिक्र नहीं होना चाहिए कि बाहर वाले क्यों फॉर्म भर रहे हैं। अब कुछ लोग बोलेंगे सर अपना कोर्स बेचने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप बाहर वालों को मना कर दो, नियमावली में ऐसा नहीं लिखा गया, तो फिर से नियमावली कैबिनेट में जाएगी, कैबिनेट उसको पास करेगा, फिर से ये चीजें लंबा खींच जाएगा, साल बीत जाएगा, 12 महीने 14 महीने लग जाएंगे, फिर से नया रिक्रूटमेंट भर्ती आएगी, फिर नोटिफिकेशन आएगा, ये चक्कर में घन चक्कर में फंस जाएंगे। पिछले 10 साल से यही हो रहा है। तो इस चीजों पर न लग हमको फोकस करना चाहिए कि भर्ती आए। अरे जी 24-2200 ही सीट है ना, और हम लोग हैं कितना, मान के चलिए 10,000 20,000 होंगे। अरे तो 20,000 में से 2200 के ही नौकरी मिलेगा, तो बाहर वाले भरे ना भरे उससे क्या फायदा, फर्क पड़ता है कि आपको मिल जाएगा नौकरी, अगर वो लोग नहीं आएंगे तो आपको मिल जाएगा। अरे 10% ही उन लोगों का होता है, 10% उनको मिल जाएगा, क्या दिक्कत है। वैसे भी 55% लगभग 50% के आसपास रिजर्वेशन ही है, और रिजर्वेशन केवल बिहार वालों को ही मिलता है, मिलेगा ना, रिजर्वेशन केवल बिहार वालों को मिलेगा 50% सीट पे। तो अब बचा कितना आपके पास, 1100 सीट बचा। अब 1100 सीट है, उसमें से कुछ महिलाओं को भी आरक्षण है, तो कुल मिलाकर आपके पास ज्यादा सीट बच नहीं रहा है, उसमें से बाहर वाले 10% चले जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको मिल जाएगा, आरक्षण वालों को मिलेगा, महिलाओं को आरक्षण उनको 35% मिलने वाला है। तो आपके लिए बच कितना रहा है जिससे आप परेशान है, भर्ती रुकवा रहे हैं? मत रुकवाइए, इसको होने दीजिए और इस पे फोकस किया जाए। अब आप लोगों को कमेंट में हम विचार लेना चाहेंगे, आप लोग कमेंट कीजिए। पहला काम यह है कि एक ट्विटर कंपेनियन चलाएं, लेकिन ट्विटर तभी चलाएंगे जब दोनों जगह मिलकर हम लोग आएंगे, तब जाकर हम लोग ट्विटर कंपेनियन करेंगे। तो क्या आप लोग इसके लिए रेडी हैं? क्या आप लोग इसके लिए रेडी हैं या नहीं रेडी हैं? इस चीज को हमको कंफर्म कीजिए, क्योंकि देखिए जब हम आगे आएंगे तो एक इंस्टीट्यूट हम चलाते हैं, एक इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर हैं, हमको इस तरह की चीजों में नहीं पड़ना चाहिए, ये नियम बोलता है। लेकिन शांतिपूर्वक तरीके से हम भी जाकर सवाल पूछ सकते हैं, ये मेरा अपना राइट्स है। तो अगर आप लोग तैयार होते हैं इस चीज के लिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि हाँ इस पे फैसला होना चाहिए, और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और कम से कम 1000 लोग इसको कमेंट करके बताएं हमें कि हाँ ये सही है या गलत है। 1000 लोग अगर आने के लिए बोलते हैं, कमेंट करते हैं, तो फिर तो इस पे एक डेट डिसाइड करके हम लोग चलेंगे और सवाल करेंगे। 50-100 रुपया खर्च हो रहा है उसके लिए परेशान मत पड़िए, और किसी को कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। आप अपने सेल्फ पैसे से आइए, खर्च करके एक डेट डिसाइड करेंगे 10-20 दिन के अंतराल पे, 10 दिन के अंतराल पे, और उस डेट को सभी लोग आएंगे। लेकिन इसके लिए कम से कम 1000 लोग सहमत हो, कमेंट करें कि हम आ रहे हैं, इस पे अपना राय रखें। और दोनों जगह मिलने के बाद हम लोग ट्विटर कंपेनियन भी करेंगे, लेटर भी लिखेंगे, मंत्री महोदय से मिलेंगे, तो शायद प्रेशर बने और जल्दी इस पे कोई भी फैसला आ जाए। छोटा सा प्रयास करना है, ठीक है ना। घर में बैठने से कुछ नहीं होने वाला है। ये जो जिंदगी मिला है ना, घर में बैठने के लिए नहीं मिला, कुछ करने के लिए मिला है। और आपका ये भर्ती आने वाला है और हम लोग अपने आंखों के सामने से जाते हुए देख रहे हैं, ऐसा ना करें। तो चलिए, अगर आप सहमत हैं तो 1000 लोग अगर हमें कमेंट करते हैं, देखने के तो बहुत लोग देखेंगे, लेकिन कमेंट करेंगे केवल बिहार वाले आने के लिए, तब इस पे कोई हम लोग एक्शन लेंगे। अगर आने के लिए कमेंट नहीं करते हैं तो कोई फायदा नहीं है हमारे अकेले जाने से, हम कई बार जा चुके हैं। सवाल यह है कि आप कितना तैयार हैं, ठीक है। तो चलिए, आज और अभी के लिए बस इतना ही था। हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट का, आपके समर्थन का और आपके विचार का। Thank you so much.